सीज़न 16 आईपीएल का शुरू होने वाला है और सारी टीम ज़बरदस्त तैयारियां कर रही हैं। मेगा ऑक्शन भी हुआ है, नई टीम्स भी बनी है और तैयारियां शुरू हो गई हैं। और पिछले साल एक नई टीम की एंट्री हुई, बड़ी महंगी और बड़ी ग्लैमरस टीम, और बड़ा ज़बरदस्त प्रदर्शन भी किया, चैंपियन बनते बनते रह गए। अब चैंपियन बनने की तैयारी शुरू हो गई है। टीम के मेंटोर, Team India के पूर्व कप्तान, ओपनर और पीछे उनका नाम चमक ही रहा है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, gautam gambhir स्टैंड हमारे साथ हैं इस वक्त। मेंटोर और जो मेंटोरिंग करने के लिए पहुंचे हुए थे, 3-4 दिन का कैंप हमने देखा यहाँ पर और लगातार आप 3-4 घंटे टीम के साथ, सारे कमिटमेंट्स छोड़ के टीम के साथ यहाँ पर बिता रहे थे आप।
ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है, जब आपने कोई रोल लिया तो पूरी अकाउंटेबिलिटी आपकी है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। या तो आप वो रोल ना लीजिए, अगर आप लेते हैं तो फिर आपको वक्त देना ही पड़ता है। प्लस आईपीएल एक ऐसी टूर्नामेंट है जो आप बाकी लीग से कंपेयर नहीं कर सकते। ये एक ऐसा टूर्नामेंट है जो मेरा, मेरा मानना है कि 10 की 10 फ्रेंचाइज इतनी स्ट्रॉन्ग है, इतनी स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं कि आपको बहुत बेहतरीन क्रिकेट खेलनी पड़ती है और बहुत लंबे समय तक अगर आपको आगे जाके ये टूर्नामेंट जीतना है तो।
गौतम, आपने पिछले 3-4 दिन में जो यहाँ पे टाइम लगाया प्लेयर्स के साथ, तो कुछ स्पेसिफिक आपने देखा कि आपका, आपका कोई एजेंडा था और स्पेसिफिक कुछ उसमें से निकल के आया?
नहीं, एक्चुअली हमने बहुत युवा खिलाड़ियों को पिक किया इस बार ऑक्शन में। पिछली बार अगर आप हमारा स्क्वाड देखें तो 18 का स्क्वाड था, इस बार हमारा 25 का स्क्वाड है। तो जो नए खिलाड़ियों को पिक किए, ऑब्वियसली आप देखना चाहते हैं उनको, आप देखना चाहते हैं वो क्या स्किल सेट लेके आते हैं और बहुत डिफरेंट स्किल सेट्स हैं। तो ऑब्वियसली डोमेस्टिक क्रिकेट मैं इतनी देखता नहीं हूँ, तो जब आप देखते हैं उनको यहाँ पर, जब वो नए खिलाड़ियों को पिक किया तो आप फिर उसी तरीके से किस तरीके से उनको इम्प्रूव करना है, किस तरीके से आप उनको प्लेइंग 11 में फिट कर सकते हैं, किस तरीके से आपका स्क्वाड और बेहतर हो सकता है, तो वो देखना ज़रूरी था। बिकॉज मेन कैंप तो आपका आईपीएल से 10 या 15 दिन पहले लगेगा, वहाँ पर आप और बेहतर तरीके से बात कर सकते हैं। अभी सिर्फ ये देखना था कि क्या तरीके का वो स्किल सेट लेके आते हैं।
और as a mentor, as a former player, जो आपका एक्सपीरियंस है, uh, सबसे बड़े चैलेंजेस आप एलएसजी के लिए क्या देख रहे हैं इस सीज़न में?
देखिए, जैसे मैंने बोला कि आईपीएल एक ऐसा टूर्नामेंट है कि चैलेंज हर दिन है, ऐसा नहीं है कि कोई एक चैलेंज है। आप हर ऑपोजिशन के साथ के सामने जब खेलते हैं, जब आप उनके घर पे जाके खेलते हैं, इस बारी तो सबसे बड़ा चैलेंज ये भी रहने वाला है कि पूरा टूर्नामेंट होम और अवे है। इससे पहले जब आप, अ, महाराष्ट्र में खेल रहे थे तो जो सारी विकेट्स थी तीनों ग्राउंड में, तो वो एक जैसी थी, रेड सॉइल था। इस बार आप चेन्नई भी जाएंगे, आप लखनऊ में भी खेलेंगे, आप कहीं और, अ, जयपुर भी जाएंगे, तो वो एक सबसे बड़ा चैलेंज है कि आप कितनी जल्दी अडाप्ट करते हैं डिफरेंट कंडीशंस को, डिफरेंट ग्राउंड्स को। वानखेड़े में खेलेंगे, छोटा ग्राउंड है, आरसीबी में खेलेंगे, तो ये सबसे बड़ा चैलेंज है। और इतना जल्दी टूर्नामेंट चला जाता है जब होम और अवे होता है, क्योंकि एक जगह अगर आप रहते हैं तो वो लंबा लगता है जब आप ट्रैवल भी करते हैं साथ में। तो मेरा मानना है कि जितनी जल्दी जो टीम अडाप्ट करेगी कंडीशंस को, वो बेहतर प्रदर्शन कर सकती है।
बिल्कुल, और <clears throat> आपने ओपनिंग में क्या कारनामे किए हमें सब पता ही है हमको, है ना, चाहे वो वर्ल्ड कप हो, चाहे वो 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, हर जगह। अ, लेकिन गौतम, एक वही आप ही वाला एरिया जो है, जब इंटरनेशनल क्रिकेट की बात करते हैं तो KL Rahul वहाँ पे थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म दिख रहे थे। आपने हाल में ही कहा कि उन्हें अकेला छोड़ दो, वो एक एरिया ऑफ कंसर्न है आपके लिए?
देखिए, मुझे एक ऐसा खिलाड़ी बताइए जिसने पहले से लेके अंत तक एक ही तरीके का या बेहतर प्रदर्शन किया है। ये जो सोशल मीडिया में डिबेट्स है ना, वो जो भी डिबेट कर रहे हैं, मेरा ये मानना है जो सोशल मीडिया में ये नैरेटिव क्रिएट करे जाते हैं कि आउट ऑफ फॉर्म, फालतू चीज़ें बोली जाती हैं खिलाड़ी के बारे में। इंडिया 2-0 अप है, 2-0 डाउन नहीं है। अगर Rohit Sharma आज Rohit Sharma है तो ऐसा नहीं है कि Rohit Sharma ने जो अपने शुरुआत में उनका करियर था वो उसी तरीके का चला है। बहुत लंबे समय तक उनको भी कप्तानों ने बैक किया था उनका टैलेंट देख के। तो आज अगर Rohit Sharma KL Rahul को बैक कर रहे हैं तो उनका टैलेंट देख के बैक कर रहे हैं। अल्टीमेटली आपको रन बनाने पड़ेंगे। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ टैलेंट आपको खिलाएगा, रन बनाने पड़ेंगे, लेकिन जिस खिलाड़ी के छः शतक हैं ओवरसीज़, कई खिलाड़ियों के तो पूरे करियर में एक शतक नहीं है ओवरसीज़ इंडिया से बाहर, जिसके छः शतक हैं और कई बार ओपनिंग बैटिंग टेस्ट क्रिकेट में सबसे मुश्किल काम है, फास्ट बॉलिंग से ज़्यादा मुश्किल काम है। मुझे ये बताइए कितने ऐसे ग्रेट्स हैं जिनको हम ग्रेट्स कहते हैं जो नंबर चार और पाँच पे बल्लेबाजी करते थे, उन्होंने तो कभी ओपन नहीं करी टेस्ट क्रिकेट में। क्यों नहीं करी? क्योंकि सबसे मुश्किल काम था ना। तो जो खिलाड़ी ओपन कर रहा है, चाहे उसका अभी हाल ही में अच्छा प्रदर्शन नहीं है, अगर कप्तान उनको बैक करें, सिलेक्टर्स उनको बैक करें, तो कुछ देख के ही बैक कर रहे होंगे। और जो खिलाड़ी ये कह रहे हैं कि उनको टीम में नहीं होना चाहिए, उनसे पहले जाके ये पूछिए कि कभी ज़िंदगी में ओपन करी है, और अगर ओपन करी है तो फिर कितना मुश्किल है ओपन करना। तो इसलिए मेरा मानना है कि आप खिलाड़ियों को बैक करते हो, और जब आप ऐसे दौर पे होते हो जब आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे होते तो उल्टा आपको और ज़्यादा बैकिंग चाहिए। किसी भी खिलाड़ी को आप एक मैच ज़्यादा खिलाइए बल्कि एक मैच कम से।
और एलएसजी के लिए जब वो खेलने आएंगे तो आप क्या बात करने वाले हैं KL Rahul से?
कुछ भी नहीं, चार या पाँच सौ हैं उनके आईपीएल में, क्या बात करनी है। टेस्ट क्रिकेट और वाइट बॉल क्रिकेट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप टेस्ट क्रिकेट को आईपीएल से कंपेयर नहीं कर सकते। और KL Rahul ने पिछले साल दो सौ बनाए हैं। कितने खिलाड़ी आप बताइए जिन्होंने पिछले सीज़न में दो सौ बनाए हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में आईपीएल में। हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है देश में कि सौ तो उनका फ़र्ज़ है बनाना, अगर वो फ्लॉप होते हैं तो वो प्रॉब्लम है। इतने बड़े बड़े खिलाड़ी हैं जिन्होंने तीन तीन चार चार सीज़न में रन नहीं बनाया आईपीएल में, उनके ऊपर तो कोई क्रिटिसिज्म नहीं होता। तो जब वो यहाँ पर आएंगे मुझे पूरा विश्वास है कि वो अच्छे जोन में आएंगे। और जब आप इतनी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेल चुके होते हैं तो आप ये मैटर नहीं करता कि सोशल मीडिया में एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं। तो एक ही एडवाइस है कि क्या एक्सपर्ट कहते हैं, क्या सोशल मीडिया कहती है, क्या मीडिया कहते हैं, क्या एक्स क्रिकेटर्स कहते हैं, वो छोड़िए, सिर्फ बॉल को देखिए, क्योंकि बल्लेबाज सिर्फ एक इनिंग दूर है फॉर्म में वापस आने के लिए।
मज़ा आया, असली Gautam Gambhir देखा आपने, इंटेंसिटी देखी, ये Gautam Gambhir था जिसने इंडिया को इतने मैचेस जिताए। लेकिन गौतम, अगर इंजरीज़ की बात करें तो कुछ आपके इंजरीज केस भी थे आपके बॉलर्स को, तो इस तरीके की कोई इंजरी के कोई केस तो नहीं है इस बार? क्योंकि हमने देखा कई इंटरनेशनल मैचेस भी वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाए, फास्ट बॉलर की अगर बात करें तो।
देखिए, फिंगर्स क्रॉस अभी तक तो नहीं है। पिछले साल हमारे जो सबसे तेज़ गेंदबाज थे मार्क वुड, वो अवेलेबल नहीं थे। होपफुली इस साल अवेलेबल होंगे, फिंगर्स क्रॉस, because वो आपको एक बिल्कुल डिफरेंट डायमेंशन देता है। कितने ऐसे गेंदबाज हैं वर्ल्ड क्रिकेट में जो डेढ़ सौ से ऊपर की गेंदबाजी कर सकते हैं कंसिस्टेंटली, तो वो चीज़ हमने पिछली बार लैक करी थी। हाँ, हम हमारे फ्रेंचाइज के बारे में इतना नहीं बोला गया क्योंकि नई फ्रेंचाइज थी, लेकिन अगर वो फिट होते हैं तो मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे पास वो एक एक्स फैक्टर जिसकी हमारे को कमी थी पिछले साल, वो पूरी हो सकती है इस बारी।
लास्ट सवाल, आ, क्योंकि लंबा टूर्नामेंट है, साठ दिन चलेगा, सत्तर इकहत्तर मैचेस टोटल खेले जाने हैं, चौदह चौदह मैचेस खेले जाने हैं, तो as a player, as a mentor, आपके जो सजेशंस होंगे, टिप्स होंगे, बड़े अहमियत रखेंगे। तो क्या आपने टूर्नामेंट को किसी इनिशियल फेज, मिड फेज और क्लोजिंग में कैसे खेलना है, क्या उस तरीके से बांटा है, किस तरीके से टूर्नामेंट में आगे बढ़ना है?
देखिए, मेरा मानना है कि मैं कभी इतनी दूर की सोची नहीं, जब मैंने कप्तानी करी तब भी नहीं सोची। हर मैच को एक मैच लेके खेली और जीतने की कोशिश करी, क्योंकि एक ऐसा टूर्नामेंट आप एक भी फ्रेंचाइज बताइए जिसने पहले से लेके अंत तक अच्छा परफॉर्म करा है। हमेशा हिकअप्स आते ही हैं जब दो महीने आप क्रिकेट खेलते हो और इतनी हाई इंटेंसिटी की और इतनी मुश्किल लीग में खेलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि शुरुआत अच्छी होगी तो अंत भी अच्छा होगा, और ये भी नहीं है कि शुरुआत ख़राब होगी तो अंत ख़राब होगा। अच्छी क्रिकेट खेलिए, प्रेजेंट में रहिए, जितना प्रेजेंट में रहेंगे उतना बेहतर रहेगा। और अल्टीमेटली मेरा मानना है कि ऑक्शन टेबल पे सिर्फ आप टीम बना सकते हो, जीतेगी वही टीम जो बीच में अच्छा परफॉर्म करेगी।
एक आखिरी सवाल और ठूस देता हूँ, <laughs> सबसे बड़े चैलेंजिंग या सबसे बड़े दावेदार इस बार एलएसजी के अलावा और कौन-कौन हो सकते हैं?
आई थिंक मेरे लिए दस की दस दावेदार है। मुझे ये बताइए कितनी कितनी बार आपने सोचा था कि एलएसजी पिछले साल की प्लेऑफ में पहुंचेगी और गुजरात टूर्नामेंट जीतेगी? किसी ने भी, क्योंकि हम हमेशा बात करते हैं चेन्नई और मुंबई की। ये एक ऐसा टूर्नामेंट है पूरी दुनिया में जहाँ पर कोई भी फ्रेंचाइज किसी को भी हरा सकती है और कोई भी फ्रेंचाइज जीत सकती है।
बिल्कुल, 2008 में जब आईपीएल की शुरुआत हुई थी तब भी gautam gambhir से मुलाकात हुई थी एक इवेंट में, और गौतम से तब मैंने सवाल किया था कि क्या देश की क्रिकेट बैक सीट ले लेगी, तब उन्होंने कहा था कि नहीं, दोनों अलग-अलग चलेंगे। लेकिन अभी तक दिख रहा है जो गौतम ने कहा वो बिल्कुल सच हो रहा है, और उम्मीद यही है कि जो आपने कहा है कि एक ज़बरदस्त टूर्नामेंट देखने को मिलेगा। ऑल द बेस्ट, और उम्मीद है कि आप जीतकर इस बार यहाँ पर परचम फहराएंगे कप्तान की तरह, अब मेंटोर की तरह। Thank you so much. Samip Rajguru, India TV, Delhi.